हर दोई में 24 सितंबर अखील भारती एरिक्षा ड्राइवर मालिक संगरक्षण यूनियन के बैनर तले एरिक्षा ड्राइवर ने यूनियन के राष्ट्य अधिवक्ताश्यो सेवक गुप्त जैके पैशिव के नित्रितों में शहर के कंपनी बाग में बैठक कर एरिक्षा ड्राइवर के हितों को लेकर विस्तरत्र चार्चा की गई तथा आर्टियों एवं यातायात पोलिस के मनमानी के चलते उनके विरोध में आक्रोश करते हुए 27 सितंबर शुक्रवार को एक बजे कंपनी बाग में एक अत्रित होकर मुख्य मंत्री को सब बोधित ग्यापन जिला धिकारी के मांध्यम सेव हे जा गया बैठक में सर्वसम्मत से निढ़ने लिया गया इस अवसर पर यूनियन के राष्ट्रे अध्यक्ष अधिकता शिव सेवक गुपता जैशिव ने कहा कि इस समय हर दोई शहर में एरिक्षा ड्राइवर और मालिकों को रोजी रुटी चलाना दुभर हो गया है गुपता ने ने कहा कि आर्टियो और यादायाद पॉलिस के मनमानी और ताना शाही के चलते और सम्मिधानिक रूप से ड्राइवर और मालिकों के सभी कागर जभी लेख उपलब्ध होने के बावजूद भी एरिक्षा सीज किया जा रहा है जिससे लोगों को परिशानी हो रही है आज हर्दोई के ड्राइवर की रिक्षा इनको प्रफिदिन आटियो और यादायाद पुलिस के द्वारा असमयदानिक रूप से बताडित किया जा रहा है सभी ड्राइवरों के पास लाइसेंस है सभी अविलेथ हैं परंक उनकी गाड़ियों को सीज किया जा रहा है यहां तक नहीं रूट के नाम पर अवयद वसूली चल लए है यहां तक ही रिक्षा को होंगार्ट तक भी रोक लेता है और उसको सीज करने का काम रपता है जबकि सीज करने का प्राविदान नहीं है क्योंकि उनके पास कावच पहले से ही सभी उपलब्द है जीरो पर यह इनका चालान करते हैं लेकिन सीजीम के हां कम से कम पांच शे दिन सीज रहती है गाड़ी पुलिस राइन में खड़ी रहती है ड्राइवर्स अभी गरीब लोग हैं को इनकी किसी ने फाइनेंस कराया है किसी अभी फाइनस अभी पूरा नहीं हुआ है रोजी रोटी के अगले सुप्रवार को सुप्रवार को दिया जाएगा और व्यापक रूप से प्रजशन दिया जाएगा यह संक्षन बनाया गया है कि रिक्सा ड्राइवर मालिक संक्षन यूनियर के तहर हम सभी लोग इसमें हमिंका समर्कन में अपर रहे हैं सिल्सेव गुप्ता एड्व स्थुपच्र रहे हैं